Good morning student, online क्लासों में आप सभी का है वेलकम। आज जो हमने चैप्टर लिया है वो इंग्लिश का चैप्टर लिया है, uh, जिसका नाम है द इंडियन आर्मी, जो कि आपको एक इमेज दिख रही होगी डिस्प्ले पे। इंडियन आर्मी आप सभी को अच्छे से पता है कि आर्मी क्या होती है। वर्दी पहन के जो बंदूक लेके अपनी देश की रक्षा करते हैं वो आर्मी कहलाते हैं। आप सभी ने कई पिक्चरों में या फिर कहीं मौका मिला हो देखने का तो आर्मी वालों को आप देखा होगा आपने, पर वो एक सिर्फ एक आर्मी का वो एक चेहरा है, उसके पीछे की कई कहानियाँ हैं और कई बहुत सारे सपोर्टिंग रोल हैं आर्मी के, जो अरे और जो कि बहुत सारे ऐसे सपोर्टिंग रोल हैं जो कि आर्मी निभाती है, ठीक है। और the Indian army and its duty requirement and training of the Indian army. Indian army recruitment निकालती है खुद, उसकी एग्ज़ाम भी वो खुद लेती है और वो ट्रेनिंग भी वो खुद देती है, ठीक है। जो आपको इमेज दिख रही होगी ये इंडियन आर्मी सोल्जरों की है, जो कि बॉर्डर पर तैनात रहते हैं ट्वेंटी फोर सेवन, चौबीस घंटे हफ्ते में सातों ही दिन, ठीक है। पर चेंज होती रहती है ड्यूटीज़, तो आप ऐसा मत समझना कि चौबीस घंटे वहीं रहते हैं, ठीक है। फैसिलिटी भी जो है वो पर्सनली मिलती है इनको, काफ़ी अच्छी मिलती है इनको आर्मी सोल्जर को। और रिटायरमेंट के बाद भी जो फैसिलिटी होती है उसमें किसी बात की कमी नहीं होती है। एक देखा जाए तो बहुत डिफेंस की बहुत बेहतरीन जॉब कह सकते हैं इसको, और प्राउड भी फील होता है कि आप एक सोल्जर हैं और एक इंडियन आर्मी के सोल्जर हैं, जो कि फिफ्थ, पूरे वर्ल्ड में से फिफ्थ जो है वो सबसे बड़ी सेना है अपनी भारतीय सेना। और थल सेना, वायु सेना और नेवी, ये तीन प्रकार की अपने पास आर्मी है। बाकी और आर्मी अर्धसैनिक बलों में आती है। तो इस चैप्टर की शुरुआत का इंट्रोडक्शन मैंने आर्मी के बारे में आपको दे दिया है। अब शुरू करते हैं इसके चैप्टर के अंदर जो लिखा है उसको पढ़ते हैं और उसको समझते हैं। चलिए शुरू करते हैं। Every soldier is a hero for he bears his country safety on his greatest responsibility over the finally owns. The Indian Army consists of the thousand of the such responsibility and brave heroes with about 12.5 lakhs active personnel of the 10 lakh reserved personnel, and the Indian Army is also the largest standing armies in the world today. It is the land-based branch and the large command of the Indian Army Force. The other branches of the Indian Army Force are the Indian Air Force and the Indian Navy. The President of Indian Supreme Commander of the Indian Armed Force. अब जो आपकी आर्मी है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी सिर्फ़ रक्षा करना नहीं है, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कई हद तक बढ़ जाती है जब अगर आपदा आती है कुछ भारत देश पे तो आर्मी के रोल चेंज हो जाते हैं, काम चेंज हो जाते हैं, कर्तव्य चेंज हो जाते हैं, अधिकार चेंज हो जाते हैं, ये सब चेंज हो जाते हैं उसमें। और जो इंडियन सोल्जर है अभी अर्धसैनिक बलों की और रिसेंटली मैंने पीटीआई पढ़ा है तो उसमें मुझे पता लगा है कि इसमें जो ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख दे रखा है, ये बढ़कर अब ट्वेंटी टू करोड़ इंडियन सोल्जर की जो तैनाती है वो अपने पास है। काफ़ी गर्व की बात है कि अपने पास बाईस करोड़ सिर्फ और सिर्फ इंडियन सोल्जर हैं, ठीक है। और ये एयरफोर्स और <clears throat> इंडियन नेवी के रूप भी हैं आर्मी के, जो कि पानी की रक्षा जो है वो आपके नेवी वाले लोग करते हैं, और जो ज़मीन पर जो रक्षा करते हैं वो इंडियन आर्मी वाले करते हैं, और जो हवा में है वो एयरफोर्स वाले हैं। ये तीन प्रकार की फोर्स बन के आपकी नौसेना बनती है, ठीक है। और इन सब का जो कमांडर होता है वो प्रेसिडेंट होता है, राष्ट्रपति इसका कमांडर होता है, प्रमुख सेनापति होता है, ठीक है। The primary task of the Indian Army is the ensure national security and the utility border our national defense with the external aggression and threat, the help of maintaining the place of security with the national borders. अब इसमें क्या होता है, इंडियन आर्मी जो है आपकी, ऐसा नहीं है कि जैसे कि देश अगर ख़तरे में है या कि कहीं से किसी ने अटैक करा है तो आपकी इंडियन आर्मी ही सिर्फ आएगी। जैसे कि आप इस इमेज में देख रहे हैं कि ये बाढ़ का दृश्य है, पहाड़ टूट गया था तो वहाँ पर इंडियन आर्मी फ्रंट पर रही। कहीं माउंटेन अगर गिर जाए, रास्ता बंद हो जाए, ब्लॉकिंग हो जाए, तो वहाँ पर इंडियन आर्मी सहायता करेगी, ठीक है। अगर आंतरिक चीज़ें देखा जाए देश के बारे में, अगर कुछ ऐसे आंदोलन या कुछ ऐसे गतिविधियाँ या क्रांतिकारियों के द्वारा गतिविधियाँ अगर पुलिस से कंट्रोल नहीं होती तो उस जगह भी फिर जो है आपकी आर्मी फ्रंट पर आती है, ठीक है। आर्मी का जो काम है, जैसे कि पुलिस का काम जो है वो शांति बनाए रखना और कानून व्यवस्थाओं को लगातार बनाए रखने का काम होता है। अगर वो नहीं बन पाती है तो फिर पीस जो होता है, मेंटेनिंग पीस, वो मतलब शांति बनाए रखने का काम फिर आर्मी के ऊपर आ जाता है दबाव उसका, और सिक्योरिटी रक्षा करना का काम भी इंडियन सोल्जर का होता है। तो ये मेन काम अपन ने समझ लिए हैं कि इंडियन आर्मी के होते क्या हैं। उम्मीद करता हूँ आप सभी को अच्छे से समझ में आ रहा होगा। In additional, it take up the uh, refuge and the relief operation during the natural climates and the disasters. जैसे कि भूकंप आना, साइक्लोन्स आना, फ्लड्स आना एंड सुनामीज आना एंड टेररिस्ट अटैक होना, एक्सीडेंट होना, ठीक है।
ये जो सब चीज़ें होती है ये सब इंडियन आर्मी फ्रंट में रहकर सहायता अपनी सर्विस देती है, ठीक है। अगर किसी आतंकवादी का मान लेते हैं कि अटैक होता है कंट्री पे तो उसको सॉल्व जो करेगी वो एनआईए करेगी और फिज़िकली जो सॉल्व करेगी वो इंडियन आर्मी करेगी, ठीक है। और इसके बाद जैसे कि कभी भूकंप आता है तो सहायता करेगी, भूकंप सुनामी आती है तो ठीक है, साइक्लोन आते हैं तो कई मसलों में इंडियन आर्मी अपनी सहायता करती है, जो कि आपको इस चैप्टर के माध्यम से पता लग रहा होगा। सिर्फ और सिर्फ रक्षा ही नहीं करती है, रक्षा करने के साथ साथ उनके कई चेहरे होते हैं जिससे इंडियन आर्मी अपने को एक भगवान के रूप में दिखाई देती है जब अपने ऊपर संकट आता है तो। India has the began and the won many wars in the past century. The uh, recent one was the Kargil War in 1919 against Pakistan. India went to war. अब क्या हुआ था कि कारगिल युद्ध नाइनटीन उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था कारगिल युद्ध, और कारगिल युद्ध जो हुआ था वो पाकिस्तान से हुआ था, एलओसी लाइन ऑफ कंट्रोल के लिए, और जो कि कश्मीर में पाया जाता था। उस जगह के लड़ाई के लिए इंडिया उस टाइम पे अपनी इतनी सक्षम नहीं थी, पर फिर भी वो कारगिल युद्ध अपन इंडिया वालों ने इंडियन सोल्जरों की मदद से इंडिया ने जीता। और उसके बाद इंडिया की जो पावर थी वो काफ़ी बढ़ गई और उसकी जो भर्ती थी वो भी काफ़ी बढ़ा दी। और जो आर्मी है उसने कई पुराने वॉर जीते हैं, चाहे वो पाकिस्तान से लें या फिर वो अपने चाइना से देखें, कई ऐसे बेहतरीन वॉर हुए हैं जो कि इंडिया जीती है और कहीं के परिणाम भी नहीं आए हैं, ठीक है। A part of winning wars, the army has been active participate in the numerical packaging mission of the United Nations. In fact, in the one of the largest troop contribution of UN, the Indian Army soldier will be to be time then launch. Exercise to be welfare the capability of the pending operation, backward exercise and Ashwatham and the Shurveer of them. Indian army में कई ऐसी एक्सरसाइज होती है, मिलिट्री एक्सरसाइज, जो कि बाहर के देशों में जाकर नई चीज़ें टेक्नोलॉजी को सीखने को मिलती है और एक्सरसाइज भी होती है इनकी मिलिट्री की, कि युद्ध हो जाए तो कैसे अपन लड़ेंगे, क्या अपनी स्ट्रेटजी रहेगी सामने वाले से, हथियार से और हथियार के बिना दोनों ही कैसे लड़े जा, लड़ा जाएगा, वो ये एक्सरसाइज में देखते हैं। ये Indian army is the voluntary service every Indian who across the age of seventeen. सत्रह साल के बाद आप आर्मी की जनरल ड्यूटी के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं और आप सेना में जाने के लिए जो एक क्राइटेरिया है एज का वो आप पास कर लेते हो। टेंथ क्लास पास होना इसमें अनिवार्य है। There are height and weight requirement should be should health and also तो इसमें जो वजन है आपका वो इसमें दे नहीं रहेगा, बाकी बता रहा हूँ फोर्टी फाइव अबाव आपका वजन होना चाहिए और हाइट जो है आपकी five feet and eight inch की होनी चाहिए आपकी, one sixty five centimetre approx. इसमें दे नहीं रही है, बता रहा हूँ मैं आपको। Also is a sustain discipline in the bedrock of the Indian Army soldier are trained the such discipline become the way of life of them. अब आर्मी में रहकर आप हथियार चलाना ही नहीं बल्कि व्यवहारिक ज्ञान भी प्राप्त करते हैं और पर्सनल डेवलपमेंट भी का भी आपका विकास इसमें होता है। आर्मी जो है वो काफ़ी अच्छी चीज़ है, एक लाइफ का पार्ट होना चाहिए, होना ही चाहिए सभी के लिए। आर्मी की लाइफ जीने का, उठने बैठने का तरीका, वे ऑफ टॉकिंग और ये सब, ठीक है। Training program of eighteen months, this including physical training and swimming of the fourth minute each twice a day, they run light weight. अब जो आपकी इंडियन आर्मी है ट्रेनिंग के हिस्से कुछ इस प्रकार हैं कि आपके पास सात घंटे की ही नींद होती है चौबीस घंटे में से, और चार बजे आपको उठाकर आपके रेगुलर जो काम होते हैं वो करवा कर, नाश्ता करवा कर और रनिंग करवा कर फिर जो है आपको ट्रेनिंग में थोड़ा बहुत पढ़ाया जाता है, जो कि ज्योग्राफिक ज्ञान होता है, जहाँ पर जिस फील्ड पे होते हैं उसके बारे में सामान्य जानकारी सभी आर्मी वालों को दी जाती है। और स्विमिंग भी इसका एक पार्ट का हिस्सा है, ठीक है, रनिंग भी इसके एक पार्ट का हिस्सा है, फायरिंग भी एक, मतलब कुल मिला के जितना भी फिज़िकल एंड टफेस्ट काम होता है वो आर्मी की ट्रेनिंग में आपको छः महीने की ट्रेनिंग में दिया जाता है। बाकी की जो तीन महीने की होती है वो ऑफिशियल होती है, ऑन पेपर होती है, जिसके बारे में आपको कैलकुलेशन करना, मैप पढ़ना, ये सब उसमें दिखाया जाता है। In this benefit them when the posted in place like Himalayan range, the Indo-China and the Indo-Pakistan border where the temperature often deep the minutes of 40 degree centigrade. अब जो इंडो चाइना बॉर्डर है, पाकिस्तान की जो बॉर्डर है, वहाँ पर इंडियन आर्मी जो तैनात है वो माइनस चालीस डिग्री सेल्सियस में काम करती है और वहाँ पर रक्षा करती है किसकी, हम लोगों की, जो अपने जैसे घरों में बैठ के डेली के काम करते हैं, वो सब शांति बनाए रखने का काम या जितना भी रक्षा करने का काम है वो आर्मी के ही कंधों पर होता है।
इस वजह से इंडियन आर्मी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। आप खुश नसीब हैं कि आपकी जो इंडियन आर्मी है वो सर्वोत्तम है, ठीक है। तो प्राउड टू बी इंडियंस, भारतीय होने पे भी अपने को गर्व है। The Indian personnel are paid the decent salary, they are also given necessary travelling and medicine also. अब जो है इंडियन आर्मी के जो सोल्जर होते हैं उनको एक सैलरी निर्धारित निर्धारित सैलरी मिलती है, प्लस भत्ते मिलते हैं, अलाउंस मिलता है, चाहे वो ट्रैवलिंग का हो, चाहे वो रेंट का हो, चाहे वो महँगाई का हो, फाइनेंशियल दिक्कत नहीं होती है इसमें। There are enter the ratio of the living quarters in the clean, एक रहने के लिए क्वार्टर मिलता है। There are well equipment military hospital and और their medicine needs. Army में आर्मी वालों को एक हॉस्पिटल की जितनी भी फैसिलिटी होती है, चाहे वो कोई सा भी हॉस्पिटल हो देश का, उसमें इलाज कराने की एक फैसिलिटी दी जाती है, ठीक है। The Indian army is the eligible for the military decoration of the military decoration and award of outstanding bravery. अब इसमें ऐसा भी होता है कि आपके परफॉर्मेंस के ऊपर, आपके बहादुरी के ऊपर आपको तीन पुरस्कार दिए जाते हैं, जो कि पहला है परमवीर चक्र, दूसरा है महावीर चक्र और तीसरा है वीर चक्र। ये तीनों ही आर्मी के जो सोल्जर होते हैं उनको दिया जाता है। इसमें से अधिकतर मन म, मतलब मरने के बाद या फिर शहीद होने के बाद मरणोपरांत दिए जाते हैं। इसमें से महावीर चक्र और परमवीर चक्र, जो कि शौर्य और अपनी बहादुरी का प्रतीक माना जाता है इन मेडलों को। और ये जो मेडल है ये लगभग सभी हमारे शहीद जवानों को दिए जाते हैं। और क्योंकि अब आपके उसमें प्रश्न ये है वो तो शहीद हो गए तो फिर लेगा कौन, उनके परिवार को दी जाती है और वो नौकरी भी इनके किसी परिवार को दी जाती है, ठीक है। All profession serve on the matter about own like Indian Army, a career in the Indian Army make up person proud himself. अब जो इंडियन आर्मी में जाने का एक सपना होता है वो सभी का सपना लगभग होना चाहिए कि हम देश की सेवा करें और देश के काम आए, ठीक है। ये आपको तीन चक्र दिख रहे हैं।
इस प्रकार आपका ये जो चैप्टर है, ये समाप्त होता है इंडियन आर्मी का। उम्मीद करता हूँ अच्छे से समझ आया होगा आपको। पीडीएफ तो मैंने इसका दे दिया था तो इसको लिख लीजिएगा आप। Thank you.